लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान होने ही वाला है, जिसके बाद देश भर में आचार संहिता लागू हो जाएगी। voting से पहले चुनाव आयोग भी तमाम तरह की तैयारियां कर रहा है और देश भर में इसे लेकर जागरूकता कैंप लगाए जा रहे हैं। कई लोग ऐसे कैंप में हिस्सा लेते हैं और समझते हैं कि वो कैसे वोट डाल सकते हैं और इसके क्या नियम कायदे होते हैं। voting के दौरान बतौर वोटर्स आपके कई तरह के अधिकार होते हैं जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके लिए कोई भी आपको रोक टोक नहीं होती। अगर आप, आपका नाम वोटर लिस्ट में शामिल है तो आपको अधिकार है कि आप polling booth पर जाकर वोट डाल सकते हैं। polling booth पर अगर आपको कुछ भी गड़बड़ी लगती है तो आप इसकी शिकायत वहां मौजूद पीठासीन अधिकारी से कर सकते हैं। voting के दौरान अगर वीवीपैट से ने सही पर्ची नहीं निकाली है तो आप मशीन को दोबारा चेक करने के लिए कह सकते हैं। दावा सही पाए जाने पर आप दोबारा वोट डाल सकते हैं। जी हाँ, कई तरह के अधिकार होते हैं, क्योंकि कई बार होता है कि इलेक्ट्रिक ये सब मतलब चीज़ें होती है, टेक्नोलॉजी से जुड़ी होती हैं। कई बार दावे गलत होते हैं, कुछ बातों में सच्चाई नहीं होती, जिसकी वजह से टेक्नोलॉजी को थोड़ा बदलाव करके आप कहीं ना कहीं चेंजेस कराकर वहीं पर ही अपने वोट की सत्यता को जांच सकते हैं। तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। नए वोटर्स की अपील है, जिनको भी इस बार वोट डालने का अवसर मिलेगा, जो पहली बार वोट डालेंगे वे अपने वोट के अधिकार का पूरा इस्तेमाल करें, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में वोट डालें। यही चुनाव आयोग की हमेशा सिफारिश रहती है और हर पार्टी की ख्वाहिश रहती है कि जितना अधिक वोट होगा उतने ही अधिक और स्पष्ट नतीजे सामने आ सकेंगे।